का हालो फ्रेंड्स कैसे यो आप लोग उमीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे बहतर होँगी और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं भारत का भुगोड टोपिक एक निया टोपिक है फ्रेश टोपिक है और स्टार्ट उसी प्रकार से करेंगे जैसे कोचिंग सेंटर वगेरा में किया जाता है तो शुरू के अंदर आपको जो है नक्षा परना सिखाऊंगा हमापको और मेप जो भरेंगे हम उस तरहें से भरेंगे जिसे कि आपको जो है एजिली याद रहे चीजी आगे आपके जो है काम आई क्योंकि आगे जितने भी टॉपिंग आई ने उन सभी को मैं जो है मेप से रिलेट करूंगा तो आप जो है मेप आपके पास अगर पड़ा है तो ले लीजिए नहीं तो फिर आप जो है बजार से नक्से की वो आप देख लीजिए कि मेप में भारत जो है वो इस प्रकार से दिखता है ठीक है और अगर सबसे उपर भारत के बात करें अगर मैं जोम करूं उपर की और यानि उत्तर दिशा की और क्योंकि सबसे पहले आप दिशा देख लीजिए ये पूरू दिशा है ये यह उत्तर है और यह धक्षिन है ठीक है इसके अंदर अगर हम बात करें सबसे ऊपर चले हम तो यहांपे जो है जम्मो कश्मीर आता है ठीक है और इसको शायद याद रखना भी इतना मुश्किल नहीं है क्योंगि जम्मो कश्मीर इंपोर्टेंट और इंपोर्टेंट जब हम चलते हैं तो जम्मू कश्मीर के जश्ट नीचे यहां पर आप देख सकते हैं पंजाब है ठीक है और पंजाब के अंदर अगर फ्रेंड्स आप गए होंगे तो आपको पता होगा कि थोड़ी सी दूर में ही काफी जो है थोड़ी थोड़ी दूर में चेक वोस्ट है प पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है तो इस तरह से जो है आप इसको याद रख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर के नीचे जश्ट नीचे जो है पंजाब है पंजाब के अकर जश्ट नीचे बात करें तो राजस्तान है आपको पता होगा कि गंगानगर जिला जो है उससे डारेक् याद रखेंगे पंजाब पंजाब के निचे राजस्तने राजस्तान के जश्वभ आवाते यहां पे आपको जो हो कि गुजराथ दिखाई देगा ठीक है और गुजराथ के जशनी से यहां पे आपको महराश्र कामी बड़ा जिला है इसली आपको दिख जाएगा मेप के अंदर और इसके नीचे की और अगर बात करें तो करनाटक है और करनाटक और महाराष्ठ के बीचे के चोटा सा जिला दिखाई देरा होगा यह है वो गुवा है ठीक है इसके जस्ट नीचे अगर बात करें तो यहाँ स्ट नीचे की और के और के राइटंड die आपको जो है यह मिलणारभू नाडु दिखाय देरा होगा क्ता पा चेंडरों आई से लंबाई में जज़ा हिला हुआ और यह इसकी शेप है कफी ठीक है इस तरह से सीमांदर को क्या है सीमांदर बनाया गया है यह कँ के टेलंगाना और सानदर को अंदर-ब्रदेश को दो बागों में बांट करके और फिर जो है बनाया गया है ठीक है तो इस चीज का आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे बाकि हम आगे चर्चा करेंगे इस टोपिक पे अभी हम सिर्फ जो है वो में भी बर रहे हैं ठीक है इसके उपर यानि सिमांदर के उपर आपको और इसा दिख जाएगा और उडिसा के उपर आपको जाओ यह जो राज्य है यह आपको जो दिख रहा है यह पस्चिम बंगाल है यहां पर यहां पर आपको जो है पस्चिम बंगाल दिख रहे हैं और काकी जो है इसकी भी यह भी आपको में इसली दिख जाएगा यहां पर इस तरह से जो बात करें तो ये नेपाल देश है ठीक है और अगर अब इधर आ जाते हैं यानि पूर्वी शेत्र की और ठीक है तो यहां पर आपको जो है छोटी-छोटी काफी राज दिख जाएंगे इनके उपर इंपोर्टेंट कोशन बनते हैं कुछ वो चर्चा करेंगे बाद में लेकि ठीक है और यहां पर अगर आप देखें तो यह जो है वाई शेप में आपको दिख रहा होगा एक राज जिसका नाम है असम ठीक है और अगर आपको आप ध्यान से देखें तो आपको यह असम है यह दूर से ही जो है कलियर दिख जाता है ठीक है तो इसकी जो राजदानी है आसम की राज़दानी भी दीसपूर है ठीक है तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं इसके लावा अगर बात करें टो असम की जश्ट आगे आपको एक छोटा सा राज़व आगे निकला हुआ दिखाई देता है ठीक है तिरपूरा और इसकी तो राज़दानी है वो है अगरतला ठीक है आगे निकला हुआ दिखाई दे रहsole। राज़दानी क्या होगई अगरतला हो गई बड़ा इसली बात करें तो आप यहां पे वापिस पस्चिम मंगाल में आईये पस्चिम मंगाल के साथ में यहां पर आपको भिहार दिख जाएगा यह बिहार है बिहार के लेफ्ट साइड बे उत्रप्रदेश ठीक और उत्रपरदेश चर्चा में भी है योग अदितेनाद जी पि-एम हास कि ठीक है और स्वरी अधित्यनाजी जो है वहां पर इसमें मुख्य मंत्री हैं तो कि उत्तरप्रदेश यह उत्तरप्रदेश के जश्ट नीचे आपको जो है मद्यप्रदेश दिख जाएगा ठीक है और मद्यप्रदेश के कि जश्ट साइड में यह जो एक लंबा सा जिला आपको दिखाई दे रहे हैं यह आपको यहां पर 36 गड़ दिखाई दे रहे ठीक है और 37 गड़ से नीचे तेलंगा ना कि अपने बात कर ली थी पहले ठीक है तो उपर वापिस चलते हैं यहां पर जमू कुष्मीर जमू कुष्मीर के जश्ट नीचे यहां पर हीमाचल तो हीमाचल और जमू कुष्मीर आप यजली याद रख सके दोनों ठंडे पर देश है इसक की राजधानी और एक केंदर सासित परदेश भी है यह ठीक है इसके साथ हूं चलिए अब इसको जो है मैं दूर ली जाकर कि और एक चीज़ और दिखाता हूं आपको यहां पे आपको जो है कुछ बिंदियां दिखाई दे रही होगी यह जो आपका लक्षदीव है ठीक है यह भी एक केंदर सासित परदेश हैं केंदर सासित परदेशों के अलग से बात करेंगे फिला आपको और भारत के उत्तर दिखा के अंदर अगर हम उत्तर दिखा से दक्षिन दिखा की और चलते हैं तो यहां पे नीचे की और दक्षिन में हिंद मास अगर मिल जाएगा इतर जो है यह बंगाल की खाडी ओर यह जो इतर आपको दिखाई दे रहे यह पॉ ключ पाडोर तो इस tahrne से आप जो ऑब सकते हैं कि अ मौल की साधना और यहां तो यहां पे आप चीजों को याद रख सकते हैं और गजिरात की बात करें मैं गजिरात के अंदर आपको जो है aqu75 तो फूहें। नख्यावलीय कि पर बात कश्क हैं कछ्कीड इजा नहीं काडिकर और आपने नकसे की बात कर ली अम्प अपने कम्प्लीट भर लिया है उम्हिद करता हूँ कि आपने भी भर लिया होगा और आप इसको याद भी कर लेंगे अगली वीडियो के अंदर हम इसकी कुछ important facts की बात करेंगे और ये वीडियो आपको कैसी लगी है इसके बारे में आप जरूर बताईएगा अगर आपको पसंद आईए ये वीडियो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए सब्सक्राइब कर सकते हैं आप चैनल को अगर आपको इसी तरह के आगे वीडियो चाहिए चोगी इसके आगे के पार्ट्स मैं बनाऊंगा आगे तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही जैही जै भारत वंदे मातरा